बंगलदेश इब्राहिम मेडिकल कॉलेज एन हॉस्पिटल इस्टाबलिस्ट रियार है 2002 एफिलेटिर है धाका यूनिवर्सिटी से और रिकोगनाइस्ट है ये बीमडीसी से मतलब बंगलदेश मेडिकल एन डेंटल काउंसिल और इब्राहिम मेडिकल कॉलेज एप्रूप्ट मेडिकल कॉलेज है MCI और WHOC इस कॉलेज की टोटल नंबर ओफ सीट्स है 120 जिसमें से फॉरेण स्टूडेंस के लिए सीट्स एविलेविल है अभी बात करते हैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में टोटल फाइव यर कोर्स प्लस वन यर इंटर्शिप और इस कॉलेज की मोड ओफ टीचिंग इंग्लिश है इब्राहिम मेडिकल कॉलेज का अभी हॉस्पिटल के बारे में बोला जाए तो इनका हॉस्पिटल 750 प्लस बैड इन हॉस्पिटल है यहां पर हरोज 4168 आउट पेशेंट्स एटेंट किया जाता है हॉस्पिटल में आउट पेशेंट्स के लिए 30% बैड फ्री अविलेवल है इब्राहिम मेडिकल कॉलेज का जो हॉस्पिटल है वो दो मैगनिफेशन्स बिल्डिंग में बना हुआ है फर्स्ट 15 स्टोरेज बिल्डिंग में है सेकेंड 13 स्टोरेज बिल्डिंग में है इब्राहिम मेडिकल कॉलेज एक स्टोरेज बिल्डिंग में बना हुआ है अभी इस कॉलेज की फैसिलिटिस के बारे में बात करें तो इस कॉलेज में वल फॉर्णिश डिपार्टमेंट फुली एर कंडिशन और एक्विप्मेंट क्लास्रूम्स, म्यूजियम, डिश्कर्शन हॉल, लेबरिटरी, कैंटीन, लाइबरेरी, कंप्यूटर विद इंटरनेट लेक्षर रूम अविलेवल है इबराहिम मेडिकल कॉलेज की अगर होस्टल्स की बात की जाए तो यहाँ पर गर्ल्स और बॉइस दोनों के लिए सेपारेट होस्टल्स है और होस्टल्स काफी वेल फॉर्निस्ट है और यहाँ पर कोई भी किसी भी चीज़ की कभी भी दिक्कत नहीं होती है यहाँ पर आपको खाने की बात की जाए तो इस medical college में three types का meal provide होता है यानि की breakfast, lunch और dinner किया जाता है यहाँ पर आपको wage और non wage दो टाइप का खाना available होता है अभी बात करते हैं सिफ्टी के बारे में यहाँ पर 24-7 CCTV camera security guards available है अभी हम इब्राही मेडिकल कॉलेज की location के बारे में बात करते है यह college प्रोपर इब्राहीम सरानी शेगून बगीचा धाका में located है धाका यारपोर्ट से 17 किलोमेटर का distance आपको cover करना परता है और total time एक घंटा लगता है तो guys अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई हो प्लीज मेरे वीडियो को like, comment and share करना और channel पर नए हो तो subscribe जरूर कर लेना और अगर admission लेना हो तो फिर screen पर दिखाए गए number पर संपर्क जरूर करना तो चलो मिलता है अगले एक नए medical college के साथ